नमस्कार दोस्तों, हम सबको कभी ना कभी bank loan की ज़रूरत पड़ती है। तो आज मैं आपको बताऊंगा, अगर आप bank से कोई सा भी loan लेना चाहते हैं, personal loan, home loan, car loan या loan अगेंस्ट प्रॉपर्टी, तो आपको किन minimum documents को रिक्वायर तैयार करना पड़ेगा, मतलब कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए जो कि मिनिमम रिक्वायरमेंट है किसी भी bank की। जनरली मैंने देखा है कि सैलरीड क्लास के पास तो सारे documents होते हैं, लेकिन एक बिजनेस क्लास के पास वो यानी कि एलिजिबल है loan लेने के लिए, लेकिन डॉक्यूमेंटों की कमी की वजह से loan नहीं ले पाते। अब मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। ये देखिए, ये मिनिमम सेट आपके पास PAN Card होना कंपलसरी है और Aadhaar Card. PAN Card आपका आईडी प्रूफ लग जाता है और Aadhaar Card आपका एड्रेस प्रूफ लग जाता है। आपके पास दो साल का Income Tax return होना चाहिए। अगर आप बिजनेसमैन हैं तो आपके पास पूरा Income Tax return का कैलकुलेटेड शीट होनी चाहिए। अगर आप सैलरीड क्लास हैं तो भी आपके पास दो साल का ITR होना चाहिए, लेकिन अगर यदि आपके एम्प्लॉयर ने आपको Form 16 भी दिया हुआ है तो bank उसको भी कंसिडर कर लेती है। अब आती है सिक्स मंथ की बैलेंस सैलरी स्लिप, तो एक सैलरीड क्लास के पास होनी चाहिए। अगर कोई बिजनेस मैन है तो पिछले दो साल की Balance Sheet के होनी चाहिए उसके पास। और Balance Sheet का मतलब ये है कि जो भी आपने देखा होगा, जो आप Income Tax return भरते हैं तो उसके बाद वाले पेज पर सारा कैलकुलेशन होता है कि कौन सी इनकम कहाँ से आई है, कितना टर्नओवर रहा है, कितनी सेल्स हुई है, ये सब तरह की आपको एक पूरी Balance Sheet दो साल की आपके पास होना ज़रूरी है। आपका चाहे सेविंग अकाउंट हो चाहे करंट अकाउंट, उसके सिक्स मंथ का स्टेटमेंट आपके पास होना चाहिए। ये सब वो documents हैं जो कि अगर यदि आप bank में loan लेने जा रहे हैं तो आप पहले से ही अपनी फाइल में तैयार करके रखें और ब्रांच मैनेजर के सामने आप ये वाले डॉक्यूमेंट प्रस्तुत करें। अगर आपको होम loan चाहिए, loan अगेंस्ट प्रॉपर्टी चाहिए, कार लोन चाहिए या पर्सनल loan चाहिए। अब आते हैं कुछ ऐसे सेंसिटिव टॉपिकों के पीछे। अब Income Tax return, मैंने देखा है कि जो लोगों की इनकम कम होती है या बिजनेस क्लास वाले होते हैं वो loan सिर्फ इसलिए नहीं ले पाते क्योंकि उनके पास Income Tax return नहीं होता। और Income Tax return को लेके काफ़ी सारी मिथ्स हैं, कई सारी गलतफहमियां हैं। सबसे पहली बात ये मैं बता दूं आपको, अगर आपके पास PAN Card है तो आप Income Tax return online file कर सकते हैं, वो भी फ्री में। Income Tax department आपसे किसी भी तरह का कोई चार्ज नहीं लेता। मैं खुद मेरा Income Tax return पिछले पाँच साल से भर रहा हूँ Income Tax की साइट पर, और बहुत ईजी और कन्वीनियंट है।
तो आप क्या करें कि अपना हर साल का रिटर्न भरें। हो सकता है अगर आप आपने पिछले साल का नहीं भरा तो उस पर पेनल्टी लगती है, तो चाहे पिछले साल का रहने दें, इस साल का रिटर्न भरें आप, ताकि आपके डॉक्यूमेंट तो कंसीडर हो। अब दूसरी चीज़ ये, कई लोग बोलते हैं साहब हमारी इनकम तो Income Tax के ब्रैकेट में नहीं आती या हमारी जीरो इनकम है, तो हम तो हम ITR क्यों भरें? अरे भाई साहब, आप ITR भरो, चाहे आपकी इनकम एक लाख रुपए हो, चाहे पचास हज़ार हो, चाहे दो लाख हो, हर साल अपना Income Tax return भरिए, क्योंकि उस पर आपको कोई Income Tax की वेबसाइट पे फ्री होता है। अगर आप इतने टैक्स से भी नहीं है तो किसी भी चार्टर्ड अकाउंटेंट को आप पाँच सौ रुपये दे दें और वो आपका Income Tax return भर देगा, ताकि आपकी फाइल कंप्लीट हो जाएगी। कितनी भी इनकम आई हो आपकी, जीरो, दस हज़ार, बीस हज़ार, एक लाख, दो लाख, और Income Tax के ब्रैकेट में नहीं आते तो भी आप अपना Income Tax return भरें। CIBIL score आपका अच्छा होना चाहिए। अगर आपने कभी कोई डिफ़ॉल्ट नहीं किया है तभी bank आपको loan देगा। अब मान के चलिए इसके पहले आपने कभी loan नहीं लिया और आपका CIBIL score माइनस वन आ रहा है या CIBIL score नहीं आ रहा, तो भी चिंता की कोई बात नहीं है। Bank CIBIL score में सिर्फ इतना देखना चाहता है कि आपने पहले कोई डिफ़ॉल्ट तो नहीं किया bank के साथ, किसी भी bank के साथ, या आपकी कोई इरेगुलरिटी तो नहीं है जो loan आपका आपके चल रहे हो। बाकी इस बात से bank को कोई मतलब नहीं है कि इसके पहले आपने loan नहीं लिया और आपका CIBIL माइनस वन आ रहा है तो आपको loan नहीं मिलेगा। अगर माइनस वन है CIBIL score तो भी आपको loan मिलेगा। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ मेरा वीडियो आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करवा के रखें बैंकिंग रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए। धन्यवाद फ्रेंड्स।